हेलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में हम बात करेंगे सिब्जर कमपनी की हलवा घीकवार के बारे में इस वीडियो में आपको पूरी फुल जानकारी मिलेगी कि आखिरकार हलवा घीकवार होता क्या है इसके खाने के फाइदे क्या हैं इसको कब और कैसे खाना हैं खाने का सही तरीका क्या है और दोस्तो इस मेडिसिन को आप घर वटे आनलाइन भी मंगवा सकते हैं पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंतक बने रहें अब हम बात कर लेते हैं हलवा घीकावार के बारे में दोस्तो यह मेरसीन जो होती है 100% प्योर यूनानी मेरसीन होती है जिसको सिब्जर कमपनी द्वारा मिनफेक्चर किया आता है और दोस्तो यह मेरसीन जो होती है कहीं बीमारियों को ठीक करने का काम करती है इसके साथ इमिर्टी सिस्टम को बूष्ट करने का काम करती है चलिया दोस्तो बात कर लेते हैं इसके खाने के फायदे के बारे में या इसके यूज़स के बारे में दोस्तो जो हल्वा घीकावार होता है यहां मल्टी बिटामिस और एंटी आक्चिडंट से भरपूर होता है दोस्तो जब आपके सरी में पोस्त तत्तों की कमी हो जाती है जैसे कि बिटामिन A, बिटामिन C, बिटामिन E, बिटामिन B12, फोलिक एसिड की कमी हो जाती है उस Condition में यहँमेटसین इन सबी की पूरती करने में काफी ज़्यादा फाइधेमन्ध होती है और दोस्तो यहमेटसीन जो होती है दर्द निवारक होती है दोस्तो जब आपके माश्वेसियों में दर्द होता है आपके सरी में कहीं भी दर्द होता है जोडों का दर्द होता है उस कंडिशन में यह मिटसीन जो होती है दर्द को ठीक करने का काम करती है इसके साथ यह मिटसीन आपके याददास पाउर को मजबूत करती है और दोस्तों अगर आपको खांसी आती है दोस्तों खांसी जो होती है दो परकार की होती है सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोस्तों यह मिर्सीन दोनों परकार की खांसी को ठीक करने का काम करती है इसके साथ अगर आपके गले में खरास रहती है उस कंडिशन में यह मिर्सीन आपके लिए फाइदे मन्त हो सकती है और दोस्तो अगर आपके बाल तूटते हैं या फिर जड़ते हैं उस कंडिशन में यह मेड़सीन आपके बालों को मजबूत करने का काम करती है और दोस्तो यह मिट्सीन अगर आपको घाव हो गया ठीक नहीं हो रहा है उस कंडिसन में यह मिट्सीन जो होती है घाव को भढ़ने का काम करती है इसके साथ साथ यह मिट्सीन इमिट्री सिस्टम को बूष्ट करने में काफी जादा फाइदेमन्द होती है दोस्तो यही होते हैं इस medicine के use शलिये दोस्तो बात कर लिते हैं कि इसको काबा और कैसे खाना है खाने का सही तरीका क्या है दोस्तो 12 ग्राम से लेकर 25 ग्राम दिन में एक बार सुबा नास्ते के बाद या फिर साम को खाना खाने के बाद आप दूद के साथ ले सकते हैं दोस्तों जिन लोगों को ज़्यादा समस्या है उस कंडिशन में पचीस गिराम दिन में एक बार दूद के साथ ले सकते हैं चलिए दोस्तों बात कर लिते हैं कि इस मेडिसिन को कैसे खरीदना है कहां से खरीदना है दोस्तो इस medicine को आप अपने आज पास के medical store पे खरी सकते हैं इसके अलावा Amazon या फिर फिलिप कार से आप इसे खरी सकते हैं इसके अलावा इस कीरिन पर दिख रहे mobile number पर काल करके इसे आप घर बैठे आनलाइन भी मंगवा सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं इसके सैट्पिट के बारे में दोस्तो जो हल्वा घीकवार मेडसीन होती है या 100% pure युनानी मेडसीन होती है दोस्तो अभी तक इस मेडसीन के कोई भी सैट्पिट नहीं देखे गए हैं दोस्तो यही थी आज की जानकारी सिब्जर कंपनी की हल्वा घीकवार के बारे में आई हुपे जानकारी आपको अच्छी लगी अगर अच्छी लगी वीडियो को करें लाइक और लाइक करने के साथ चैनल को करें सस्क्राइब मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत